आज हम बनाएंगे rajasthani papad ki sabji. जब आपके घर में कोई भी हरी सब्जी ना हो तो आप इसे फटाफट से बनाकर तैयार कर सकते हो और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी लगती है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं बनाना। पापड़ की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज के पापड़ लिए हैं। ये देखिए, तो सबसे पहले हम पापड़ को ड्राई रोस्ट करेंगे। तो मैं तवे पर इसे रोस्ट कर रही हूँ मीडियम फ्लेम पर, और इस तरह से कपड़े से दबाते हुए इन्हें रोस्ट कर लेंगे। आप चाहें तो इन्हें डायरेक्ट गैस पर भी सेक सकते हो, लेकिन उससे थोड़े से काले निशान आ जाते हैं, या आप माइक्रोवेव में 40 से 50 सेकेंड के लिए भी इन्हें रोस्ट कर सकते हो। पापड़ को हमने सेक कर तैयार कर लिया है और अब हम इन्हें छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह से तोड़कर तैयार कर लेंगे। बहुत छोटे टुकड़े नहीं करने हैं। पापड़ को हमने तोड़कर तैयार कर लिया है। अब हमने यहाँ 1 कप फ्रेश दही लिया है। दही रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए और खट्टा नहीं होना चाहिए। यदि ठंडा दही होगा तो दही सब्जी में डालेंगे तो वो फट जाएगा। अब हम दही में मसाले मिलाएंगे। मैंने यहाँ 1.5 चम्मच धनिया पाउडर डाला है, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच रेगुलर तीखी वाली लाल मिर्च का पाउडर है, 1 छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है, ये कम तीखी होती है, और 1/4 छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाले का इस्तेमाल बिल्कुल कम करना है या आप इसे स्किप भी कर सकते हो। अब हम मसालों को दही में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से हम दही का पेस्ट बनाकर डालेंगे तो ये दही सब्जी में बिल्कुल भी नहीं फटेगा। दही का पेस्ट बनकर भी तैयार हो चुका है। अब हम सब्जी बनाते हैं। सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक स्टील की कढ़ाई ली है जिसमें मैंने 3 टेबलस्पून सरसों का तेल डाला है। सरसों के तेल में बनाएंगे तो सब्जी बहुत टेस्टी बनेगी। अच्छे से धुआं आने तक गर्म कर लेंगे और जब तेल नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाएगा तब हम इसमें 1 तेज पत्ता, 1 छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच राई, 1/4 छोटा चम्मच हींग डालेंगे और साथ ही 2 सूखी लाल मिर्चें डाल देंगे और 5 से 10 सेकंड के लिए इन मसालों को हम लो फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। अब हमने यहाँ पर 1 से 2 हरी मिर्च ली है बारीक कटी हुई। ये कम तीखी वाली हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है हमने। आधा इंच अदरक के टुकड़े को कद्दूकस करके लिया है और 4 लहसुन की कली को भी कद्दूकस करके डाल देंगे। आप चाहें तो लहसुन और प्याज डालना स्किप कर सकते हो। इन्हें हम 30 से 40 सेकंड के लिए लो फ्लेम पर भुनेंगे।
अदरक को तेल में बहुत ज़्यादा नहीं भूनना चाहिए, इससे इसमें कड़वाहट आ जाती है। अब हम इसमें एक प्याज को बारीक काट कर डालेंगे और इसे हम तीन से चार मिनट के लिए भूनेंगे। मीडियम फ्लेम रखिए या जब तक प्याज अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते हमें इन्हें भून लेना है। ये देखिए प्याज सॉफ्ट भी हो गए हैं और उनका हल्का सा कलर चेंज भी हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसमें ये दही वाला पेस्ट डाल देंगे। गैस का फ्लेम एकदम लो रखिएगा वरना दही फट सकता है। और अब हमें लो फ्लेम पर इसे कंटिन्यू चलाते रहना है पहले एक मिनट के लिए, उसके बाद में गैस का फ्लेम हम हाई कर देंगे। आपको इसे चलाना नहीं छोड़ना है, अगर आप चलाना छोड़ देंगे तो दही फट सकता है। ये देखिए धीरे धीरे दही अच्छे से मिक्स होने लगा है। जैसे ही दही में उबाल आना शुरू हो जाए तब हमें इसे चलाने की ज़रूरत नहीं है। और उबाल आने के बाद गैस का फ्लेम लो कर दीजिए। और अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच के करीब नमक डालेंगे। नमक हमने अभी तक नहीं डाला है, लेकिन पापड़ में भी नमक होता है, इसके लिए ध्यान से डालिएगा। एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम दही डालने के बाद इसे दो से तीन मिनट के लिए और पकाएंगे। इससे सब्जी में टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये देखिए दही डालने के बाद हमने इसे तीन मिनट के लिए पकाया है और आप इसका टेक्सचर देख सकते हो। और अब हम इसमें लगभग एक से डेढ़ कप पानी डाल देंगे। आपको जितना रस्सा चाहिए आप उतना ही इसमें पानी डाल दीजिए। मैंने जिस बाउल में दही का पेस्ट बनाया था उसी में पानी डालकर सब्जी में डाल दिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पहले हम पानी में अच्छे से उबाल आने देंगे और उसे एक मिनट के लिए पकाएंगे। उसके बाद हम पापड़ डालेंगे। पानी में उबाल आने के बाद हमने इसे एक मिनट पकाया और अब हम इसमें पापड़ डाल देंगे और पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पापड़ डालने के बाद हमें सब्जी को केवल दो मिनट के लिए पकाना है। दो मिनट हमने सब्जी को पका लिया है। अब हम इस पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। ये लीजिए हमारी बहुत ही टेस्टी पापड़ की सब्जी बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, जब आपके घर में सब्जी ना हो तो झटपट से इसे बनाएं, एंजॉय करें। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।